जी इसलाम नेकुम स्टूडेंस आज हम बात करें डबल इंट्रागटिव फिकरे कैसे बनाते हैं और उनके जवाबात कैसे देते हैं इससे पहले हम पिछले विडियो में हम कर चुके कि सिंगल इंट्रागटिव सिंगल सवालिया क्या होता है और उनका जवाब कैसे देते हैं और मेरा नाम है अक्मल और आप किसी वक्त भी कोई भी आपको हेल्प चाहिए इंग्लिश लैंग्विज उपर गाइड लाइन लेना चाहिए, सपोर्ट लेना चाहिए यूर अल्वेज वेलकम, मुझे मेरे नमबर पर आप राप तक करें और अगर ये आप वीडियो पहली मतबर देख रहे हैं तो डॉंट फगेट टु सब्सक्राइब ये नीचे रेड कलर का बटन आ रहा है, इसके साथ ये एक बेल आ रही है, उसे भी आन कर लें वीडियो को लाइक कर दें और अपने सोशल मीडिया पर जरूरी से शेयर कर दें अपनी उपिनियन और अपने सवालात मुझे नीचे कामेंट्स में बताईए तो चलें आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं तो आज हम बात करें इस डबल इंट्रागेटिव की लेकिन पीछे हम बात कर चूके सिंगल इंट्रागेटिव की डबल इंट्रागेटिव क्योंकि सिंगल इंट्रागेटिव से रिलेटिड है, मिलता है तो पहली स्लाइड में हम सिंगल इंट रराग Wait को डिस्क्सक्राइए करें कमने किकल वाले वीडियो में कि सिंगल इंट ररागर्यूंग है वर्डियो में है और ये इसका जवाब हाँ या नाम नहीं आता है ठीक है किया आव जा रहे हैं are you going yes or no में आप जवाल कर सकते हैं is she reading क्या वो पढ़ रही है हाँ या ना में या yes या no में जवाब दे सकते हैं तो अब जो हमारे पास आ रहा है single interrogative जो करता है समझना हम नहीं है कि single interrogative जो फिक्रे थे वो हम से क्या पूछते हैं वो opinion या confirmation मांगती है single फिक्रे single interrogative में हमेशा opinion मांगी जाती है या confirmation मांगी जाती है और उसका जवाब हाँ या ना में दिया जाता है जैसे पिछली slides में आपने देखा, ठीक है, ये पिछली slide में आप देखा, कि ये आप से opinion या confirmation मांगते हैं, और आप इनका जवाब हाँ या ना में देते हैं, ठीक है, अब हम बनाते हैं double interrogative, double interrogative आपको ये तो मैं बाता हूँ बात एक, ये start होते हैं interrogative pronoun से, interrogative pronoun लिखा हुआ ह आपने पड़ना क्या है? interrogative pronoun, ठीक है, double interrogative जो है, वो interrogative pronoun से start होते हैं, और interrogative pronoun क्या होते हैं? इस तरह कि फिक्रे, इस तरह के जो words होते हैं, ये interrogative pronoun कलाते हैं, और double interrogative start किसे होता है? हमेशा interrogative pronoun से शुरू हODग, उसके शुरू में what, why, when या इसी कुछ होगी, ठीक है? अब double interrogative बनता कैसे है यह उपर मैंने जो लिखा है आप देखिए double interrogative बनता क्या है कि पहले से single interrogative जो होगा उसके साथ हम plus कर देंगे interrogative pronoun यानि हमारे पास जो single सवाल या पहले फिक्रे मौजूद है उन्हीं के साथ हम सिर्फ एक word add करेंगे interrogative pronoun ठीक है यानि interrogative pronoun single interrogative के स्टार्ट में आप लगा देते हैं तो आप बना लेंगे double interrogative आगे देखें हमारे पास फिक्रा मौजूद है वही वही फिक्रे तकरीबन उसी तरह के क्या आप खा रहे हैं are you eating और इसका जवाब क्या बनता है yes I'm eating yeah no I'm not eating और इसमें पहले से आप देखें helping वर मौजूद है वहाँ क्या मौजूद है और अंग्रेजी फिक्रे में are पहले मौजूद है पहले से ये single interrogative फिक्रा है मौजूद और इसको जवाब देने के लिए मैं क्या करूँ इसके साथ ये देखें are पहले से मौजूद है मैंने what पहले add कर दिया interrogative pronoun एक add कर दिया are you eating मैंने अब क्या कर दिया what are you eating अब are भी interrogative के लिए use हुआ यहाँ पर शुरू में फिक्रे के शुरू में और what भी हो गया तो ये हो गया single interrogative यहां से हो गया और double interrogative आपके पास आगया एक interrogative pronoun लगके अब आपको यह पता चला कि double interrogative क्या हुआ क्यों कि single interrogative पहले से है उस single interrogative में देखे यह वही चीज़ है are you eating are you eating और मैंने what लगाया क्या आप खा रहे हैं और अब क्या होगा आप क्या खा रहे हैं ठीके आप क्या खा रहे है ठीके तो आगे फिकरा है मिरे पास are you going क्या आप जा रहे है are you going तो यही फिकरा are you going है इसके साथ मैं एक interrogative प्रोणाव लगा दिया are you going पहले से और मैंने when साथ लगा दिया आप कब जा रहे हैं are you going क्या आप जा रहे हैं? वेन आर यू गोईंग? आप कब जा रहे हैं? ठीक है? आप क्या आप जा रहे हैं? और आप कब जा रहे हैं? क्या आप जा रहे हैं? मैं पूछे जा रहे हैं? क्या आप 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 जा रहे हैं कहां जा रहे हैं हमें पता नहीं है जाना भी है कि नहीं जाना और कहां जाना यह पता नहीं हम यह मालूमात ले रहे हैं वेन आर यू गोईंग आप कब जा रहे हैं आगे है क्या आप जा रहे हैं फिर वही फिक्रा आर यू गोईंग वही फिक्रा अब मैं where are you going वहाँ था when are you going यहाँ मैंने कर दिया when are you going यह आप देखें are you going पहले से है फिक्रा इसमें मौझूद और where इसमें लगा के हमने इसको double interrogative कर लिया क्या आप जा रहे हैं अब हम क्या करें आप कहां जा रहे हैं तो single interrogative में confirmation हो रही है और double interrogative में आप से पूछा जा रहा है कि आप कहां जा रहे हैं जिसी कि मालुमात पूछी जा रही है अब single interrogative मेरे पास फिर फिक्र है do you make tea क्या आप चाए बनाते हैं यह चाए बनाती है how do you make tea आप कैसे चाए बनाती है ठीक है क्या आप चाय बनाती है single interrogative है और how do you make tea आप कैसे चाय बनाती है यहां कैसे करना है आपने यह तो मैने ठीक लिखा है यह लिखते वक्ड़ खलती होगी हम से आप कैसे चाए बनाती है या where do you make tea यह भी किया जा सकता है आप कहां चाय बनाती है आप कहां चाही बनाती है आप कैसे चाही बनाती है आप कहां जा रहे है मेरे ख़ल यह फिक्रा मेरे थोड़ा सा अन्ट्री घलत होगी हव डू यू मेक टी यहाँ आपने क्या करना है आप कैसे चाही बनाते है यह लिक्खावा गलत है ठीक है Are you going क्या आप जा रहे हैं और यहाँ अपर नपढ़ना था, क्या आप जा रहे, मिरे खिले स्लाइडिंग में हमरे से गलती हो तो बहनी क्या आप जा रहे हैं, इसको आपने क्या आप जा रहे हैं, या क्या वो पढ़ रहे हैं, Is She Reading, और अगर ये उर्दू के हिसाब से पढ़ें तो इस ची रीडिंग होगी और अंग्रेजी वालेस के हिसाब से पढ़ें आर्यू गोईंग तो इसको हम पढ़ेंगे क्या आप जा रहे हैं ठीक है वाई आर्यू गोईंग आप क्यों जा रहे हैं तो यहाँ पर क्या बनेगा you a student? क्या आप एक तालिब इलम है? क्या आप तालिब इलम है? यहाँ आप पर करेंगे क्या आप तालिब है? यह थोड़ी सी खलती यहाँ पर हो गई है, इसको दुरस्त कर लेते हैं, मैं कोशी करूँगा एडिटिंग में इससे दुरस्त करवा दीजा है, ठीक है? और are you a student? क आप कौन है? who are you? आप कौन है? उपर है, क्या आप student है? पता है, सिर्फ confirm करें और double integrative में यह देखे, आर भी है इसमें और you भी है, तो इसमें who लगा के double integrative कर दिया गया, आप कौन है? राइट? तो आप ने देखा, मैं थोड़सा इसको comparison कर देता हूँ, जवाबाद मैं जवाले जो slide है, उसमें आपको जवाबात दें कि double integrative के जवाब कैसे देते हैं, ठीक है? यहाँ पर मैं इनको comparison करता हूँ कि double integrative और single integrative में फरक क्या है, single integrative starts with the helping verb, ठीक है? आपने देखा, फिकर पीछे थे, are you going, is, am, are, was, were, been से, single integrative शुरू होते हैं, double integrative, helping verb उसमें पहल तरफ से add करते हैं, यानि कि single integrative में सिर्फ helping verb होता है, और double integrative में helping verb और उसके से पहले integrative pronoun होता है, single integrative में opinion या confirmation मागी जाती है, और double integrative में information या मालूमात मागी जाती है, single integrative में हम हाँ या नामे जवाब देते हैं, और double integrative में तफसीली जवाब दिया जाता है, छीक है? मु के जवाबात के लिए मेरी कोशिश हो ती कि विडियो लेस देन 10 minutes रहे लेकिन वीडियो का size हमारा लंबा हो गया तो इसमें मैंने जवाबात देने थे double interrogative के लेकिन उसके लिए मैं अगली वीडियो में इंशाला double interrogative के जवाबात हम कैसे देंगे मैं ये बता रहूं कि इसका तफसीली जवाब होता है हाँ या नहीं होता हाँ या नहीं होता बलके तफसीली जवाब होता है अगली वीडियो में हम इसको discuss करेंगे अगें आप से मैं हम request करती हैं कि अगर आप पहली मर्दब वीडियो देख रहे हैं तो don't forget to subscribe us subscribe कर लीजिए वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अपने सवालाथ मुझे कमेंट्स में फिकरें इस वीडियो के आखर में कमेंट्स में नीचे सबसे जाके आप कमेंट्स में बताइए ताकि आपके सवालाथ के मताबक अगले वीडियो बनाए जा सके और आपके देखिएगा, सीखते रहेगा, लाइक और शेयर करते रहेगा, ठीक है, अगली वीडियो के साथ आपसे दुबारा मुलाकात होगी, अपना ख्याल रखीगा, अलाहाफिज